बेस्त लेटर फौ वीडियो एड्टिंग के लिए तो अघर आप वीडियो एड्टिंग करना जाते हो 1080p ट्राई करना जाते हो जा अगर 4K भी ट्राई करना जाते हो एंड अगर आपको 40,000 और यह वीडियो माश पेशिल यह आपके लिए करोो तो वीडियो को पूरा देखना, skip or मत करना, start करते हैं, तो बात कर लेते हैं number 5 की, number 5 की बात करते हैं, लेकिन number 5 की बात करने से पहले मैं आपको कहा दाना चाता हूँ भी, अगर आपने video editing करने हैं, जा अगर आपने gaming करने हैं, अगर आपको 43,000 के बटर में मिलेगा, अगर आप extra pay कर सकते हो, तो आप 11th generation की और चले जाना, ठीक है, आगे बात करते हैं, इसमें आपको SSD देखने को मिलेगी, अगर मैं SSD की बात करूँ, इसमें जार जो data है न वो जल्दी transfer हो जाता है, इस comparison के आज़ है, HDD के साथ ठीक है, 8GB RAM देखने को मिलेगी, जिसको आप upgrade कर सकते हो, 16GB तक, ठीक है, प्लस आपको integrated graphic card मिलता है, ठीक है, तो इसको number 5 पर रखने का सिर्फ एक reason देखने को मिलता है, कि आपको integrated graphic card देखने को मिलता है, और कोई भी reason नहीं है, इसको number 5 पर रखने का, तो भी अगर आपको HP का ही laptop चाहिए, अगर आपने video editing करनी है, जा अगर आपने normal setting पर gaming करनी है, आप इस laptop पर कर सकते हो, बस मैं आपको यही चीज़ कहना चाहता हूँ, कि आपने 16GB RAM के और minimum जाना ही जाना है, अगर आपने video editing करनी है, जा अगर आपने gaming करनी है, आपको integrated graphic card देखने को मिलता है, तो आपकी जो gaming है, वो experience अच्छा नहीं होगा, अगर आप 8GB के पास जाओगे, अगर आप 16GB RAM के और जल जाते हो, तो आपका experience जो है, वो बहुत जाला सही हो जाएगा, एंड आपको i3 देखने को मिलता है, 10th and 11th generation के साथ, जो की सच में तगड़े पुरसाइस रहेटी का, कोई भी problem issue नहीं आने वाला, आगे बात करते है, नंबर 4 की, नंबर 4 की बात करूँ, नंबर 4 पर यार मैंने रखी है, M.I. Notebook 4 इनको, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले, यही laptop भी आपको 41,000 के बटर में देखने को मिल जाता है, laptop का design, build quality बहुत ज़रा सही है, प्लस भी अगर आपको as a student भी चाहिए, as a office work के लिए भी चाहिए, अगर आपने video acting भी करनी है, अगर आपने gaming भी करनी है, आप सभी के लिए best deal हो सकता है, इसके सबसे पहले graphic card की बात करते है, आपको Intel UHD graphic भी देखने को मिल जाते है, ठीक है, आपको MX350 2GB graphic card भी देखने को मिल जाते है, तो प्लस पॉइंट तो उस laptop के देखने को मिल जाते हैं, अभी मैं आपको इसका minus point भी बता देता हूँ, इसके minus point की बात करूँ, आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, जो कि सच में एक minus point आ जाता है, तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखना, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते हैं, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, वैसे इसकी display quality बहुत ज़्यादा सही है, build quality उसके साथ भी इसका trackpad भी बहुत ज़्यादा सही है, long battery lap मिलती है, सबसे पहली, सबसे पहली बात आती है, या आपको 10 hours का battery backup मिल जाता है, मैं जितने भी आपको laptop बतारो ना, किसी laptop में भी आपको 10 hours का battery backup नहीं मिलता, जो कि सच्च में एक plus point आ जाता है, am I notebook 14 का, अभी आगे बात करते है, number 3 की, number 3 की बात करूई है, number 3 पर मैंने रखा है, Lenovo IdeaPad Slim 3i को, अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले इसका budget बहुत जादा सही आपको मिल रहा है, so that's why मैंने इसको number 3 पर रखा, because अगर आपका budget 40,000 से भी कम है, अगर आप extra pay नहीं कर सकते, आपके लिए best deal हो सकता है, Lenovo IdeaPad Slim 3i Plus, अगर मैं इसके budget range की बात करूँ, आपको 37,000 के budget में मिल जाता है, अगर आप 5 परसंट या 10 परसंट आफ ले ले लेती हो, HDFC कार्ड पर या SBI कार्ड पर इस laptop में आपको 5000 less देखनी को मिल जागा, तो इस laptop का price हो जगा 30,000 के budget में, 30,000 के budget में आपको बहुत अगरे specification देखनी को मिलेंगे, आपको i3 देखनी को मिलेगा, 10th generation के साथ में मिल जागा, आपको 11th generation के साथ भी देखनी को मिल जागा, भी अगर आप 11th generation की और जा सकते हो, आप دेख लेना, अगर आपको 10th generation बहुत है, तो आपको वो laptop भी बहुत अगरा मिल जाता ह। कोई problem नहीं आती है, 11th generation हो गया, इतना इनका जो फर्क पर गारा नहीं होता ठीक है आप लॉंग टाइम पर यूज़ कर सकते हो इस लैपटाप को एस तुरेंट हो एस ऑफिस बर के लिए चाहिए अगर आपने को हैवी सॉफटर यूज़ करना अगरा वीडियो एक्टिंग पर भी करना चाहिए उसके बाद भ अभी मैं आपको फिर से रिपीड कर देना चाहता हूं कि आपको 8GB RAM मिल जाते हैं लेकिन आपने अपग्रेड करनी ही करनी है 12GB तक आपने रखने ही रखनी है ठीक है अगर आपने गेमिंग करनी है अगर आपने वीडियो एट्टिंग करनी है अगर आपने कोई हैवी सॉफ अगर आपको 41,000 के बजर में एक स्लिम एंड स्टालिश डिजान भी चाहिए अगर आपको गेमिंग भी करनी है अगर आपको वीडियो एट्टिंग भी चाहिए प्लस अगर आप कहीं पर लेकर जाते हो कोई बंदा आपके लैप्तॉप को देखता है सच में कोई बंदा 11th generation के साथ मिलता है 8GB RAM मिल जाते है 16GB तक आप अपकरेड कर सकते हो प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है प्लस आपको SSD देखने को मिलेगी मैंने आपको पहले बता दिया slim and stylish design है तीन गल्र में देखने को मिलता है एंड इसके बैंटरी बैकप की बात करूँ आपको 4-5 hours का बैंटरी बैकप प्रवाइड कर देता है उसके बाद इसका weight यार 1kg 800 gram सिर्फ इसका weight देखने को मिलेगा तो बही मेन स्पेसिफिकेशन में आपको असूस laptop के भी बता दि आपने करनी है ऐसे हैं कि आपने 8GB रखनी है अगर आपको experience अच्छा चाहिए तो आपने 16GB RAM minimum रखनी है अभी आगे बात करते हैं No.1 की No.1 की बात करूँ No.1 पर यार मैंने रखा इससर इस पायर 5 को अगर इस laptop की बात करूँ सबसे पहले यार अगर इसके budget range की बात करूँ आपको अगर आप extra pay कर सकते हो आप इस laptop के और चले जाना because आपको 45,000 के budget में specification पूरे loaded मिल जाते हैं आपको i5 10th generation के साथ मिल जाता है 8GB RAM मिल जाते हैं जो कि आप upgrade कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको SIT देखने को मिलेगी graphic card की बात करूँ आपको 2GB graphic card देखने को मिल जाते है तो i5 के साथ आपको 10th generation के साथ देखने को मिल जाता है पूरसाइसर भी बहुत तगड़ा है RAM भी तगड़ी हो जागी and आपको graphic card भी 2GB मिल जागा तो भी आपने जैसे भी यूज़ करना है आप कर सकते हो तो अभी मैंने आपको सभी laptop के specification बता दिये मैं आपको फिर से repeat कर देत हो एंड अगर आपका बड़ी फारी वान थाउजन है इस budget range में असूस जो है वो बहुत जादा सही कर रहा है आप असूस के laptop के और चल जाना वो बहुत आपको specification तगड़ी मिल जाते है अगर मैं बात करूँ अगर आपका बड़ी फारी फार्स हो रहे है तो इस budget range में भई आप जा सकते हो लिनोव वो आइडियापेट स्लिंग 3i किया हो ठीक है वो लुटेड मिल जाता है इसा specification के according देखा जै प्लस उसके साथ आपको बैग मिल जाता है एंड अगर आप 5% जा 10% आफ ले ले लेते हो उसका price और भी कम हो जाएगा जो कि आपके लिए ही benefit होने बाल अब यह आगे मिलते हैं कोई नया topic वगारा लेकर आएंगे आपके साथ share करेंगे तो यार मेरी वीडियो यही पर हो जाती है खरतम अगर आपको मेरी बेच्च लगी यार वीडियो को लाइक कर देना कमेट कर देना शेयर कर देना दोस्तों के भी दोस्तों को बेदेना उनक को भी गयता ना कि चैनल को करें सब्सक्राब वीडियो को करें लाइक इन इस्ताग्राम पे करें फॉलो लिंक अब गार या आपको डिस्क्रेप्शिन बॉक्स में देखने को जागा उसके चौब करना मिलते नेक्स्ट वीडियो में ने वीडियो साथ तेंक्यू